हेलो एवरीवन, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में तहे दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 16 जो कि है स्टैटिस्टिक्स। ठीक है, अब इसको पढ़ने से पहले हम लोगों को कुछ बातें जानना जरूरी है। तो इस वीडियो में हम लोग इसके इंट्रोडक्शन के साथ Worksheet 1 को कवर करेंगे। तो चलिए पहले इंट्रोडक्शन के सेक्शन को देखा जाए। तो इंट्रोडक्शन के सेक्शंस में हमने पहले भी ये क्लास 5 में पढ़ चुका है कि ये डाटा क्या होता है। तो जो ये डाटा है वो क्या है, डाटा एक कलेक्शन ऑफ नंबर्स होता है जो गैदर्ड होता है कुछ इंफॉर्मेशन को हमें बतलाने के लिए। तो यहाँ पर ये देखिए डाटा है। तो डाटा क्या हुआ, तो data is a collection of numbers gathered to give some information. उसके बाद हमने क्लास 5 में पिक्टोग्राफ भी पढ़ा है। तो पिक्टोग्राफ क्या है, तो pictograph represent a given data in the form of picture. कह रहा है कि जो पिक्टोग्राफ है वो रिप्रेजेंट किया जाता है किसी भी डाटा को पिक्चर के फॉर्म में। ठीक है दोस्तों, टैली मार्क। तो टैली मार्क क्या है, तो tally mark are small vertical line drawn to represent a data. Tally marks are made in group of 5। कह रहा है कि टैली मार्क्स एक स्मॉल वर्टिकल लाइन होता है इस तरह का, 1 2 3, ये इस तरह का, ठीक है, और जो कि रिप्रेजेंट करता है डाटा को, और ये ग्रुप ऑफ 5 में होता है। तो मान लो मेरे को ये जैसे कि 1 2 3 किया मैंने तो ये 3 हुआ, ये एक ऐसे कर दिया तो ये 4 हुआ। तो टैली मार्क हम लोग एक वर्टिकल लाइन केवल 4 ही खींच सकते हैं। अगर इसको 5 रिप्रेजेंट करना है तो इसको ऊपर से ऐसे काट देंगे तो ये क्या हो जाएगा, 5। और अगर 5 से ज़्यादा है, मान लो 6 है तो 6 इस तरह से करेंगे, ठीक है ना। तो अब देखिए हम लोग इसके इंट्रोडक्शन के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर 1 है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर जो 1 है वो क्या कह रहा है कि below is given the scale of sorry sale of electric bulbs in a shop on different days of week, arrange the data in a table using tally marks. कह रहा है कि नीचे आपको इलेक्ट्रिक बल्ब का सेल दिया हुआ है डिफरेंट डेज ऑफ वीक में। वीक में जो डिफरेंट डिफरेंट डेज होते हैं उन दिनों कितने इलेक्ट्रिक बल्ब सेल हुए हैं उसका आपको यहाँ पर डाटा दिया हुआ है। इसको आप लोगों को टैली मार्क में अरेंज करना है। तो देखिए ये जो मंडे का है, मंडे में हमारा कितना इलेक्ट्रिक बल्ब सेल हुआ है तो ये 6 हुआ है। तो 6 को हम लोग टैली मार्क में रिप्रेजेंट करेंगे। तो कैसे करेंगे, तो ये देखिए 1 2 3 4, ये हुआ 4, इसके ऊपर से हमने ऐसे कर दिया, ये हुआ 5, और उसके बाद और 1 कर दिया तो ये हो गया 6। ठीक है, उसी तरह से जो ट्यूसडे है, ट्यूसडे में कितना इलेक्ट्रिक बल्ब सेल हुआ है तो 8। तो 8 को यहाँ टैली मार्क करेंगे तो पहले तो 5 करना होगा, तो 1 2 3 4 और ये हो गया 5, उसके बाद 6 7 8, तो ये हो गया 8। उसी तरह से जो वेडनेसडे है, वेडनेसडे में कितना है, 9 है, तो 9 भी देखिए पहले 5 कर लेते हैं तो 1 2 3 4 और एक ऐसे कर दिया 5, उसके बाद और 4 करना होगा तो 6 7 8 9। ठीक है, इसी तरह से जो थर्सडे है, थर्सडे में क्या है, इलेक्ट्रिक बल्ब सेल हुआ है। देखिए ये 11, तो 11 देखिए, तो पहले 5 और 5 10 और 1 11, तो 1 2 3 4 5 हो गया, फिर 1 2 3 4 5 हो गया, ये 5 और 5 10 और एक इसमें घट रहा है तो एक, तो ये हो गया 11। फिर देखिए ये फ्राइडे, फ्राइडे को कितना दिखला रहा है, 7, तो 7 कर लेते हैं, 1 2 3 4 5 और ये 6 7, ठीक है। फिर सैटरडे, सैटरडे को कितना है बल्ब, बल्ब सेल हुआ है, तो 2 हुआ है, तो 1 2 ये हो गया। तो इस तरीके से हम लोग इसको टैली मार्क में अरेंज करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 की ओर हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 2 में हमें क्या करना है। वो कहता है the number of different varieties of toffees are given below. कह रहा है कि यहाँ पर नीचे जो दिए गए हैं ये different different varieties of toffees है, ठीक है ना। तो arrange the data in a table using tally marks. अब इसको हम लोगों को टैली मार्क्स का यूज करके अरेंज करना है। तो जैसे हमने क्वेश्चन नंबर 1 में टैली मार्क बनाया था, उसी तरीके से हम लोग को यहाँ भी टैली मार्क्स बनाना है। तो चलिए इसको भी एक एक करके अभी हम लोग सॉल्व करते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो टॉफी है वो है मैंगो बाइट। वो क्या है, मैंगो बाइट। तो मैंगो बाइट्स कितना टॉफी है भाई, तो 12 है। तो इसको 12 टैली मार्क बनाना होगा हमको। तो कैसे बनाएंगे, तो 1 2 3 4 हो गया, ये एक ऊपर से ऐसे खींच दिया, ये 5 हो गया, फिर से 6 7 8 9, फिर ऊपर से खींच दिया, ये 10 हो गया, उसके बाद 2 और, तो 1 2, तो ये हो गया 12, ठीक है। उसके बाद जो सेकेंड नंबर टॉफी है वो है इक्लियर्स। तो इक्लियर्स की संख्या कितनी है, इक्लियर्स का नंबर कितना है, तो वो है 16। तो यहाँ पर हम लोग 16 टैली मार्क्स बनाएंगे। तो देखिए 1 2 3 4, ये हो गया 5, फिर 6 7 8 9, ये हो गया 10, फिर से 1 2 3 4 और ये 5, तो ये हो गया 15 और 1 16। जब भी टैली मार्क्स बनाना है हमको ध्यान देना है कि वर्टिकल लाइन जो है वो 4 बार ही खींचेंगे और 5 अगर करना है तो उसके ऊपर से हमें खींचना होता है। उसके बाद जो थर्ड नंबर टॉफी है वो है कॉफ़ी टॉफ़ी। तो कॉफ़ी टॉफ़ी की संख्या यहाँ 13 दी हुई है। तो चलिए अब हम लोग 13 टैली मार्क बनाते हैं। तो 13 टैली मार्क कैसे बनाएंगे, तो ये देखिए 1 2 3 4 और ऊपर से खींच दिया तो 5, फिर से 1 2 3 4 ऊपर से खींच दिया तो 5। अब ये 5 और 5 कितना हो गया 10, और इसमें 3 और है तो 1 2 3, ये हो गया हमारा 13। उसके बाद क्या है लैक्टो प्लस। तो लैक्टो प्लस टॉफी की संख्या कितनी है, 18 है। तो यहाँ पर हम लोग 18 को टैली मार्क बनाना होगा। तो देखिए तो 1 2 3 4 ये हो गया 5, फिर ये 1 2 3 4 ये हो गया 5, 5 5 10, फिर से 1 2 3 4 ये हो गया 5 10 15, ठीक है। ये देखिए यहाँ आ गया, ये हो गया 5, ये हो गया 10, ये हो गया 15। अब कितना बच रहा है, 3 बच रहा है, तो 1 2 3, तो ये हो गया हमारा 18, ठीक है। अब एक लास्ट टॉफी है वो है मेलोडी। तो जो मेलोडी है वो कितने नंबर में है, 11 नंबर है। तो 1 2 3 4 और ये 5, फिर से 1 2 3 4, ये 5, ये 5 और 5 10 हो गया, उसके बाद 1 और, तो ये हो गया 11, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 हमारा समाप्त हुआ।
नंबर थ्री है वो कहता है the following pictograph shows the number of books in different subject in a library. कह रहा है कि यहाँ पर पिक्टोग्राफ बनाया गया है जो कि लाइब्रेरी के डिफरेंट डिफरेंट बुक को शो कर रहा है। अब यहाँ पर हमको पिक्टोग्राफ में हमेशा ये चीज़ ध्यान देनी है। यहाँ देखिए ये वन बुक इक्वल टू ट्वेंटी बुक है यहाँ पर, ठीक है। जैसे मैथमेटिक्स का दिखाया ना, one two three four five six seven है यहाँ पर, ठीक है। तो सेवन है तो ये वन इक्वल टू ट्वेंटी है, यानी कि ये ट्वेंटी मल्टीप्लाई सेवन, तो इसका जो संख्या हो गया वो हो गया वन हंड्रेड फोर्टी। मतलब मैथ का बुक यहाँ पर कितना है वन हंड्रेड फोर्टी, ठीक है। अब ये पिक्टोग्राफ बनाया हुआ है, हमें इसमें कुछ आंसर दिए गए, क्वेश्चन दिए गए हैं, उसका आंसर करना है, ठीक है। तो यहाँ देखिए जो सबसे फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है वो कहता है how many science books are there in the library. Library में ये देखिए क्वेश्चन नंबर ए, ठीक है, जो क्वेश्चन नंबर ए है वो कहता है कि साइंस बुक्स कितने हैं लाइब्रेरी में। तो चलिए साइंस बुक्स की संख्या देखते हैं हम लोग। ये देखिए साइंस, तो साइंस को काउंट करते हैं पहले। ये देखिए one, one two three four five six seven eight, यहाँ पर कितने साइंस बुक है टोटल एट, और वन बुक इक्वल टू कितना है भाई तो ट्वेंटी, तो ट्वेंटी मल्टीप्लाई एट किया तो यहाँ कितना हो गया वन हंड्रेड सिक्सटी, मतलब कि साइंस बुक की संख्या कितनी है वन हंड्रेड सिक्सटी। उसी तरीके से दूसरा देखते हैं बी नंबर जो क्वेश्चन है वो कहता है which subject books are maximum in the library. Library में कौन-कौन से सब्जेक्ट के बुक जो है वो मैक्सिमम है। तो देखिए यहाँ पर जो ये साइंस है और जो इंग्लिश है इसकी संख्या सबसे ज़्यादा दिख रही है और दोनों की संख्या सेम है। तो साइंस की कितना था वन हंड्रेड सिक्सटी, तो इंग्लिश का भी कितना है वन हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है। तो यहाँ पे कौन-कौन से सब्जेक्ट के बुक मैक्सिमम है, तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट के बुक मैक्सिमम है वो नंबर ऑफ बुक्स जो है वो क्या है, वो है साइंस एंड इंग्लिश। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे साइंस एंड इंग्लिश, ठीक है। अब जो क्वेश्चन नंबर सी है, क्वेश्चन नंबर सी हमें कह रहा है what is the total number of books in the library. Library में टोटल कितने नंबर ऑफ बुक्स है, कुल मिलाकर कितने बुक्स है। तो यहाँ देखिए ये जो मैथ्स है, मैथमेटिक्स कितना है यहाँ सेवन है, ये जो साइंस है, साइंस कितना है हमारा एट है, ये हिंदी है, हिंदी कितनी है सिक्स, और ये इंग्लिश कितना है एट, और ये हिस्ट्री कितना है थ्री। अब इसको काउंट करते हैं तो ये सेवन और एट फिफ्टीन, फिफ्टीन और सिक्स ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और एट ट्वेंटी नाइन और थ्री थर्टी टू। यहाँ पर कितना हुआ थर्टी टू हुआ। अब हम जैसे कि जानते हैं कि वन बुक इक्वल टू हमारा ट्वेंटी बुक है और टोटल हमारा थर्टी टू आया है, तो हम लोगों को यहाँ पर थर्टी टू से ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करना होगा। तो थर्टी टू टू जा कितना हो जाएगा, तो थर्टी टू टू जा हो जाएगा हमारा सिक्स सिक्सटी फोर और एक जीरो है तो ये सिक्स हंड्रेड फोर्टी। तो जो टोटल नंबर ऑफ बुक्स हुआ वहां पर सी नंबर का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिक्स हंड्रेड फोर्टी, ठीक है। ये सी नंबर आप लोगों को समझ में आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग क्वेश्चन नंबर डी को देखते हैं। तो जो डी है वो कहता है कि what is the total number of English and Hindi book. कह रहा है इंग्लिश और हिंदी बुक की संख्या कितनी है। तो जो इंग्लिश है दोस्तों, इंग्लिश तो हमारा 160 है, क्योंकि ये 8 है, ये इसको मिलाया तो ये क्या है 8, और 1 बुक इक्वल टू 20, तो 20 मल्टीप्लाई 8 60। अब किसकी बात की गई है, हिंदी की बात की गई है, तो जो हिंदी है वो कितना है, ये हो जाएगा हमारा 120। 120 कैसे, इसकी जो हिंदी की संख्या वो कितनी, 6 है, और 20 को 6 से मल्टीप्लाई किया तो 120। तो इंग्लिश का हो जाएगा हमारा 160 और हिंदी का हो जाएगा हमारा 120, ठीक है। अब जो ई नंबर क्वेश्चन है वो कहता है how many more English books are there than mathematics books. इसका मतलब ये हुआ कि मैथमेटिक्स के बुक से, मैथमेटिक्स के बुक से इंग्लिश का बुक की संख्या कितनी है। तो जो इंग्लिश की बुक की संख्या है वो कितना है हमारा 160 है, और इसमें हम लोग माइनस कर देंगे मैथ के बुक का। तो मैथ का बुक कितना है, तो 140 है। तो 160 में 140 माइनस किया तो क्या आया हमारा 20, मतलब कि 20 इंग्लिश बुक ज़्यादा है मैथ से, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 3 भी इस तरीके से सॉल्व हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर 4 है उसको हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 4 हमको कहता है कि the number of different trees in an orchard are given below. कह रहा है कि एक ऑर्किड है, ऑर्किड में जो नंबर ऑफ ट्रीज है डिफरेंट डिफरेंट वो आपको यहाँ पर ये देखिए ये नीचे दिया गया है, ठीक है। कह रहा है draw a pictograph to represent the given data. कह रहा है कि आप पिक्टोग्राफ बनाइए डाटा को रिप्रेजेंट करने के लिए। The first column is done for you, और ये जो फर्स्ट कॉलम है ये आपके लिए हमने कर दिया है। तो हम लोगों को इसके अलावे जो बचा है उसको करना है। और यहाँ पर एक चीज़ ये ध्यान देना है कि 1 ट्री इक्वल टू कितना दिखाया है भाई, तो 50 ट्री, मतलब कि एक ट्री का फोटो मतलब कि वो 50 पेड़ के बराबर, 50 ट्री के बराबर है, ठीक है। तो चलिए अब इसमें देखते हैं। अब जो सबसे पहला है इसमें वो हम लोगों को करना क्या है, पीच। पीच किया हुआ है तो हम लोगों को क्या करना है, एप्पल। तो एप्पल की ट्री की संख्या यहाँ कितनी है, 350। अब देखिए 350 है और एक ट्री का यहाँ पर 50 है, मतलब कि हमें यहाँ कितने ट्री बनाने होंगे, तो 7। तो यहाँ पर हम लोग इस तरह से 7 ट्री बना देंगे, जो इस तरीके से बनाया हुआ है इस तरह से 7 ट्री बना देंगे एप्पल वाले में, ठीक है। अब पियर में हमारा कितना है 150, 1 ट्री इक्वल टू 50 है, यानी कि हमको यहाँ 3 ट्री बनाने होंगे। उसी तरह गुआवा में हमारा क्या है 200, तो जो गुआवा है 200 यानी कि 1 ट्री इक्वल टू 50, यानी कि यहाँ पर 4 पेड़ बनाने होंगे हमको। पपाया 100 है, यानी कि यहाँ हमें 2 पेड़ बनाने होंगे। तो पेड़ में यहाँ पर मैं नहीं बना रहा हूँ, लेकिन कितने पेड़ बनाने पड़ेंगे और क्यों बनाने पड़ेंगे ये मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर 5 है दोस्तों वो कह रहा है कि quantity of different varieties of sweet sold and festival day in a shop is given below. कह रहा है कि एक फेस्टिवल डे है, कोई त्योहार का दिन होगा, उस दिन हमारा जो स्वीट का सोल्ड हुआ वो आपको यहाँ पर डाटा दिया गया है। आपको एक पिक्टोग्राफ बनाना है, ठीक है, और also form any two question on the pictograph, और आपको इस पिक्टोग्राफ में कोई 2 क्वेश्चन भी फॉर्म करने हैं। तो चलिए देखिए, ये सबसे पहला जो है वो क्या कर रहा है, पिस्ता बर्फी। क्वांटिटी क्या है, 120। तो अब हम लोगों को यहाँ देखना है, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे तो यहाँ से हम लोग जो पिक्चर बनाएंगे स्वीट्स का, मान लीजिए स्वीट्स का पिक्चर हमने इस तरह से स्वीट्स का पिक्चर बनाया, तो वन स्वीट्स इक्वल टू हमें कितना लेना होगा वो हमको यहाँ से देख करके अंदाज़ा लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये 40, 70, 60, 80, 10, यानी 10 से सारा का सारा डिविजिबल है और ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो पिस्ता बर्फी दिया हुआ है, तो पिस्ता बर्फी 120 है, तो यहाँ हम लोग एक को अगर 10 मान रहे हैं, वन स्वीट को अगर 10 मान रहे हैं, तो यहाँ पर हम लोगों को 12 स्वीट्स का फोटो बनाना होगा। उसी तरह से लड्डू में हमें 8 का बनाना होगा, काजू में हमें 6 का बनाना होगा और गुलाब जामुन में हमें 7 का बनाना होगा और रसगुल्ला में हमें 4 का बनाना होगा। इस तरह से हम लोग फोटो बना देंगे तो हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। Introduction का यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन था वो हमने सारा का सारा सॉल्व कर लिया है। तो चलिए नेक्स्ट अब हमारा Worksheet 1 है और Worksheet 1 के क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम लोगों को बार ग्राफ के बारे में जानना है, ठीक है, क्योंकि ये Worksheet 1 का जो क्वेश्चन है वो बार ग्राफ से ही हमारा सॉल्व होगा, ठीक है ना। अब बार ग्राफ क्या है, तो बार ग्राफ और बार डायग्राम जो चीज़ है वो एक रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ठीक है ना। क्या रिप्रेजेंट करने का तरीका है, तो डाटा को एक अलग तरीके से रिप्रेजेंट करने का तरीका जो होता है उसको बार ग्राफ कहते हैं। अब जैसे कि बार ग्राफ क्या है, तो representation of data by using bars और rectangle is called bar graph. मतलब कि डाटा को यूज, बार्स को यूज करके और रेक्टेंगल या तो फिर रेक्टेंगल को यूज करके जो डाटा को रिप्रेजेंट किया जाता है उसी को हम लोग बार ग्राफ कहते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम लोग जो बार ग्राफ है उसको हॉरिजॉन्टली भी बना सकते हैं और वर्टिकली भी बना सकते हैं, ठीक है। हॉरिजॉन्टली कहने का मतलब ये देखिए, ये जो हमारा बार ग्राफ बना हुआ है ये हमारा वर्टिकली बना हुआ है। ये क्या बना हुआ है, वर्टिकली बना हुआ है, ठीक है। इसी तरीके से इसमें हमें एक और बार ग्राफ बना करके दिखलाया गया है, ये वाला। तो ये जो बना हुआ है ये हमारा हॉरिजॉन्टली बना हुआ है, ठीक है। तो बार ग्राफ को हम लोग हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली दोनों तरीके से बना सकते हैं, ठीक है ना। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग Worksheet 1 के क्वेश्चन को देखते हैं कि आगे क्या है। जो Worksheet 1 है, Worksheet 1 में क्या बोल रहा है हमें कि read the bar graph given below and answer the question. माने हम मतलब कि क्या हुआ कि हम लोगों को यहाँ पर बार ग्राफ दिया हुआ है, ये देखिए बार ग्राफ दिया हुआ है, हमें इसको ध्यानपूर्वक अच्छे तरीके से रीड करना है और उसके बाद जो क्वेश्चन हमें दी गई है उस क्वेश्चन का हमें आंसर देना है, ठीक है। तो ये जो बार ग्राफ है ये क्या है, तो bar graph of the number of student in class 6 of a school during academic year two thousand two thousand one to two thousand four five, ठीक है। मतलब ये अलग-अलग सेशंस का 2000 2001 से लेकर के 2004-5 के सेशंस का नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्लास 6 में कितने हैं उनका यहाँ पर बार ग्राफ से डाटा को रिप्रेजेंट किया गया है। और उसके अलावा फिर हम लोगों को यहाँ पर जो क्वेश्चन दी गया है इस क्वेश्चन का हमको आंसर देना है, ठीक है। तो इसमें जो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है दोस्तों वो क्या है, वो हम लोगों को बोल रहा है कि how many students were there in the year 2001-2। कह रहा है कि 2001 और 2 का जो सेशन था उसमें कितने स्टूडेंट्स थे। तो यहाँ पर देखिए ये जो बार ग्राफ है ये हम लोग को बतला रहा है कि 2001, सॉरी ये नहीं है, ये ठीक है ना, ये हुआ, ये देखिए ये 2001 और 2 का ये है, ठीक है। तो 2001 और 2 का जो सेशन है उसमें कितने स्टूडेंट्स है ये हमसे पूछा गया है। तो यहाँ देखिए ये जो डाटा हमारा है वो किसके बराबर है, तो ये देखिए ये 300 के इक्वल टू में है। तो यहाँ पर कितने स्टूडेंट्स हो जाएंगे, तो यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे हमारे 300, ठीक है। उसी तरह हमारा जो बी नंबर क्वेश्चन है वो कहता है how many students were there in the year 2003-4। अब 2003-4 में कितने स्टूडेंट्स हैं, तो ये देखिए ये जो है हमारा वो 2003-4 का है। तो 2003-4 में कितने स्टूडेंट्स हैं तो उसको देख लेते हैं हम लोग। तो 2003-4 में जो स्टूडेंट्स की संख्या है वो कितनी है, तो वो यहाँ पर है, तो वो कितना हो रहा है 450। तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी का वो क्या हो जाएगा 450, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सी है वो कहता है हमको name the years in which the numbers of students were the same. कह रहा है कि उस ईयर का नाम बतलाइए जिस साल जो स्टूडेंट की संख्या है वो सेम है, इक्वल टू है। तो हम लोग इसमें तो हम लोगों को यहाँ बार ग्राफ देखना होगा। जो बार ग्राफ है तो बार ग्राफ को देखने के बाद हमें ये पता चल रहा है कि ये दोनों जो है ये नंबर ऑफ सेम स्टूडेंट्स को दर्शा रहा है। मतलब कि 2001 एंड 2 और 2002 एंड 3 ये जो एकेडमिक ईयर है इसमें सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर सी हो जाएगा उस सी का आंसर क्या क्या हो जाएगा, तो सी का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो होगा हमारा 2001 एंड 2 एंड 2002 एंड 3, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया 2001 एंड 2 और 2002 एंड 3, ये दो एकेडमिक ईयर है जिस एकेडमिक ईयर में ना स्टूडेंट्स की संख्या सेम है। अब जो क्वेश्चन नंबर डी है उसको देखते हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर डी है वो कह रहा है in which year the number of students was maximum, also how many were there in this year. यहाँ पर दो क्वेश्चन कह रहा है कि कह रहा है सबसे पहले तो पूछ रहा है हमसे कि कौन से साल स्टूडेंट्स की संख्या मैक्सिमम है और कह रहा है कि कितनी है, ठीक है ना, कितनी है मतलब कि मैक्सिमम तो है लेकिन संख्या कितनी है वो बतलाना है। तो पहले बार ग्राफ को देखते हैं हम लोग। तो बार ग्राफ को देखने के बाद ये देखिए हमें क्या पता चल रहा है कि ये जो सेशन है हमारा 2004 एंड 5 का, इसमें जो स्टूडेंट्स की संख्या है वो मैक्सिमम है और संख्या कितनी है, तो संख्या यहाँ पर 500 है। तो जो डी का आंसर होगा, डी नहीं सॉरी ई का जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, अच्छा डी ही है, ठीक है ना। तो जो डी का आंसर होगा तो सबसे पहले तो कह रहा है इन विच ईयर, तो ईयर जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा 2004 एंड 5, ठीक है। और फिर कह रहा है how many were there in this year, तो नंबर जो है वो कितने हैं स्टूडेंट्स की, वो है 500। तो ये हो गया हमारा इसका आंसर।
Worksheet 1 का जो क्वेश्चन नंबर 2 है, क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है कि observe the bar graph showing the marks obtained by Neha in different subject in her annual examination. ये बार ग्राफ दिया हुआ है, ये नेहा के मार्क्स का है जो उसने अपने एनुअल एग्जाम में, एई में, मतलब कि एनुअल एग्जाम में उसने ऑब्टेंड किया है। और ये देखिए, इससे पहले जो क्वेश्चन नंबर 1 था उसमें हमारा बार ग्राफ जो था वो वर्टिकल था, ठीक है ना, वो कैसा था, वर्टिकली था। लेकिन ये जो बार ग्राफ हमारे क्वेश्चन नंबर 2 में है वो कैसा है, तो वो हमारा हॉरिजॉन्टली है, ठीक है। बस यही फर्क है, बाकी बात दोनों का काम हमारा यहाँ पर सेम है, ठीक है ना। तो चलिए अब इस बार ग्राफ को हम लोगों को क्या करना है, अच्छे से ऑब्जर्व करना है, ये जो दिया गया है। उसके बाद हमें बतलाना है कि नेहा ने सब्जेक्ट में किस सब्जेक्ट में कैसा नंबर या कितना नंबर लाया है। वो जिस तरीके का क्वेश्चन होगा वैसा हम लोग उसका आंसर करेंगे, ठीक है। तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर 1 है, मतलब कि ए है, कह रहा है what information is given by the bar graph. Bar graph के द्वारा क्या इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है, तो यहाँ पर क्या इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है, तो marks obtained by Neha, Neha के द्वारा जो मार्क्स लाया गया उसी के इंफॉर्मेशन हमें इसमें दिया जा रहा है। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे कि मार्क्स ऑब्टेन्ड बाय नेहा, ठीक है। अब कहता है क्वेश्चन नंबर जो बी है वो कह रहा है in which subject did Neha score maximum marks, कौन से सब्जेक्ट में नेहा ने मैक्सिमम मार्क्स लाया है। तो यहाँ पर बार ग्राफ को देखते हैं। अब बार ग्राफ को देखने के बाद ये देखिए, ये जो मैथमेटिक्स दिख रहा है हमें, ये मैथमेटिक्स में हमें मैक्सिमम मार्क्स दिख रहे हैं और मार्क्स कितना है, तो इसके सीधे यहाँ पर आएंगे तो ये कहाँ आ रहा है हमारा 90 में आ रहा है। मतलब कि कौन से सब्जेक्ट में लाया सबसे ज़्यादा, मैथमेटिक्स में, और कितना लाया तो 90 लाया। तो इसका जो आंसर होगा वो हमसे पूछा क्या है, in which subject, only subject की बात की गई है, तो सब्जेक्ट हमारा क्या था, मैथमेटिक्स था, तो हम लोग यहाँ लिख देंगे मैथमेटिक्स, ठीक है। अब next question, question number C. अब क्वेश्चन नंबर सी में क्या करा है, how many marks did Neha score in, पहला क्या है हिंदी और दूसरा क्या है मैथमेटिक्स। अब कह रहा है हिंदी में नेहा ने कितने मार्क्स लाए और मैथमेटिक्स में कितने मार्क्स लाए। तो मैथमेटिक्स में तो हमने अभी देखा कितने लाए, 90 लाए। अब हिंदी में कितना है, तो हम लोग बार ग्राफ को देखते हैं। तो बार ग्राफ को देखते हैं, चलिए अब देखिए ये क्या है हिंदी, ये क्या हो गया हमारा हिंदी, ठीक है ना। ये देखिए ये है हमारा हिंदी। अब हिंदी में कितने नंबर है, तो इसके सीधे में आएंगे, यहाँ देखिए दिख जा रहा है कितना है 60। तो यहाँ पर जो हिंदी का मार्क्स हो गया वो क्या हो गया हमारा 60। तो हिंदी का मार्क्स क्या हो गया 60 और मैथमेटिक्स का मार्क्स क्या हो गया 90, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो डी है उसको देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर डी हमें क्या कर रहा है, in which subject did Neha score the same number of marks. Neha ने सेम नंबर ऑफ मार्क्स कौन से सब्जेक्ट में लाया है। तो चलिए बार ग्राफ को देखते हैं। तो बार ग्राफ को देखने से पता चल जाएगा। अब देखिए ये जो बार ग्राफ है यहाँ पर हमें दिख रहा है कि ये जो हिंदी है और ये जो सोशल सॉरी जनरल साइंस है, ये हिंदी और जनरल साइंस जो है ये सेम नंबर ऑफ मार्क्स दिखला रहा है जो कि हमारा 60 है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा हिंदी एंड जनरल साइंस, क्योंकि सब्जेक्ट की बात की गई है तो सब्जेक्ट हमारा क्या है हिंदी एंड जनरल साइंस। तो यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं हिंदी and GS. GS माने कि क्या, जनरल साइंस, ठीक है। अब कह रहा है what is the total score of Neha in 5 subject. अब जो क्वेश्चन नंबर ई है वो कहता है कि पांचों सब्जेक्ट मिला करके नेहा का टोटल स्कोर क्या है। तो चलिए अब हम लोग इसको ऐड करते हैं। तो ऐड करने के लिए भी हम लोगों को बार ग्राफ देखना होगा। तो सबसे पहले बार ग्राफ देखते हैं, ठीक है। तो अब देखिए ये रहा बार ग्राफ। तो सोशल स्टडीज, तो सोशल स्टडीज में कितने नंबर है, तो यहाँ देखिए ये सोशल स्टडीज में 50 नंबर है, तो ये हो गया 50। और हिंदी में क्या है, तो हिंदी और जनरल साइंस ये दोनों में हमारा 60 है, तो यहाँ पर हमने लिख लिया 60। मैथमेटिक्स में हमारा 90 है, तो यहाँ लिख लिया हमने 90। फिर इंग्लिश में हमारा क्या है, 70, तो इंग्लिश में हमने लिख लिया 70। अब ये पांचों सब्जेक्ट का नंबर हो गया। यहाँ पर ये देखिए पांचों सब्जेक्ट का क्या हो गया, नंबर हो गया। अब इन पांचों सब्जेक्ट के नंबर को हम लोग ऐड कर लेते हैं। तो ये तो 0 है, इधर तो 0 हो गया। अब इधर देखिए ये 5 और 6 11 और 6 17, 17 और 9 ये हो जाएगा हमारा 26, 26 और 7 ये हो जाएगा हमारा 33। तो टोटल मार्क्स कितने हो गए, 330, ठीक है। छः छः बारह पाँच हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे तो इसका जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, 330। तो टोटल स्कोर नेहा के द्वारा कितना स्कोर किया गया, तो 330। अब इसी क्वेश्चन के साथ हमारा यहाँ पर Worksheet 1 भी समाप्त हो गया। अब इसके बाद जो Worksheet 2 है उसमें हम लोगों को सीखना है बार ग्राफ को ड्रॉ करना, तो ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।